Hello friends, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel Home Zaiqa. तो bhindi ki sabji तो बहुत लोगों की फेवरेट सब्ज़ी है, मगर इसे बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि ये बहुत जल्दी टूट जाती है। तो आज हम bhindi ki sabji बनाएंगे और साथ में कुछ टिप्स और ट्रिक बताएंगे जिससे bhindi ना तो टूटेगी और ना ही चिपचिपी बनेगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपसे कोई भी टिप्स मिस ना हो सके। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो Like share ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने bhindi को इस तरह से काट लिया है और ये इसके ऊपर और नीचे का हिस्सा इसे हम निकाल कर अलग रख देंगे। यहाँ पर मैंने दो प्याज ले लिए हैं, तो इसको पतले पतले ही स्लाइस में काट लें और साथ में छः सात हरी मिर्च। तो आप इसमें पिसी हुई लाल मिर्च बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। तो चलिए अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई गरम कर ली है, अब हम इसमें तेल डाल लेते हैं। तो यहाँ पर तेल मैंने कम से कम डेढ़ सौ एम एल डाला है। तो अगर इसमें आप तेल कम डालेंगी तो ये bhindi बहुत जल्दी चिपकने लगती है, तो इसलिए bhindi जब भी बनाएं तो आप उसमें तेल थोड़ा ज़्यादा ही डालें। तो चलिए अब हम तेल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं और फिर गैस स्लो कर देंगे और इसमें प्याज डालेंगे। तो यहाँ पर पहले हम थोड़ा सा प्याज डालकर देख लेते हैं कि तेल हुआ है या नहीं। तो ये देखिए तेल अच्छे से हो चुका है। अब हम इसमें सारा प्याज ऐड कर देंगे और प्याज को लगातार चलाते रहें, ये जलना नहीं चाहिए और ना ही कच्चा होना चाहिए। तो चलिए हम इसे मिक्स कर लेते हैं और अच्छे से चलाते हैं। तो bhindi खिली खिली बनाने के लिए सबसे पहली टिप्स यही है कि आप इसमें तेल अच्छा डालें। इसमें तेल अगर आप कम डालेंगी तो ये चिपचिपी हो जाएगी और अच्छे से भुनेगी भी नहीं। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने वीडियो ज़रा सी भी स्किप कर दी तो फिर आपको जो टिप्स मैंने बताई है वो नहीं पता चल पाएगी। तो फिर आप इस तरह से bhindi बनाएंगी तो ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार बनेगी। तो चलिए हम इसको लगातार चलाते हैं ताकि ये जलने ना पाए और इसे चलाते रहें। और ये देखिए प्याज लगभग हो चुका है। तो बस अब हम इसमें हरी मिर्च जो हमने काट कर रखी थी वो ऐड कर देंगे। तो बस मिर्च डालने के बाद एक मिनट ही इसे अच्छे से सौते कर लें और फिर इसमें हम bhindi थोड़ी थोड़ी करके ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ी सी bhindi पहले ऐड कर लेते हैं और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर टिप्स नंबर टू, ये बात ध्यान रखिएगा कि bhindi चलाने के लिए हमेशा इस तरह के कलछुल का इस्तेमाल करना है। अगर आप इसका मोटे कलछुल का इस्तेमाल करेंगी ना तो bhindi जो है बहुत जल्दी टूट जाएगी। तो चलिए अब हम इसमें नमक ऐड कर लेते हैं। तो नमक आप अपने हिसाब से ही ऐड कर लीजिएगा।
और साथ में कुछ भी इसमें ऐड नहीं करना है। तो बस हम इसमें नमक ऐड करेंगे और फिर ऊपर से जो बची थी bhindi वो भी डाल देंगे। और सारी bhindi ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो एक बार इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लें जिससे सारा तेल, प्याज और नमक अच्छे से पूरी सब्ज़ी में मिक्स हो सके। तो बस इसे हर किनारे से मिक्स करते हुए अच्छे से चला लें और फिर इसे ढक्कन ढककर हम कम से कम पाँच मिनट भाप देंगे। तो चलिए यहाँ पर सब्ज़ी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हम इसका ढक्कन ढक देते हैं। तो ढक्कन ढकने के बाद बस लगभग पाँच से सात मिनट ही हम इसे धीमी आंच पर पकाएंगे। तो यहाँ पर गैस स्लो कर दें और इसे पाँच सात मिनट पकने दें। तो चलिए अब पाँच मिनट हो चुका है, हम इसे एक बार और मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा कि सब्ज़ी अभी एक बार मिक्स करके और पाँच मिनट के लिए ढक दें। तो ये देखिए सब्ज़ी तो अब थोड़ी सी भुन चुकी है और ये गलने भी लगी है। तो बस इसे एक बार और मिक्स कर देंगे। और ये बात यहाँ पर ध्यान ज़रूर रखिएगा कि चम्मच इस तरह का ही होना चाहिए जिसमें किनारे में धार होती है, मोटे धार किनारे का चम्मच यूज़ ना करिएगा। तो चलिए अब पाँच मिनट हो चुके हैं और ये सब्ज़ी भी देखिए गल चुकी है। बस अब इसे बिल्कुल भी धीमी आंच पर नहीं छोड़ना। अब हम इसका हाई फ्लेम पर अच्छे से इसे भून लेंगे। तो यहाँ पर हम इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे जिससे इसका टेस्ट भी बढ़ेगा और इसका चिपचिपापन भी ख़त्म हो जाता है। तो चलिए पहले एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर हम इसमें वो चीज़ ऐड कर लेते हैं।
तो चलिए यहाँ पर मैंने इस bhindi में डालने के लिए एक नींबू का इस्तेमाल किया है। अगर आप चाहें तो नींबू की जगह जामुन का सिरका या कोई सिरका भी ऐड कर सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने एक नींबू का रस इसमें अच्छे से निचोड़ कर डाल दिया है और इसे डालने के बाद फिर अच्छे से अब bhindi को तेज़ आंच पर ही भून लेना है। अब इसे बिल्कुल भी धीमी आंच पर मत छोड़िएगा। और टिप्स नंबर तीन कि इसे भूनना भूनते वक्त आप ये ध्यान रखिएगा कि आप bhindi को ज़्यादा चलाइएगा नहीं, बल्कि इसे तेज़ आंच पर छोड़ पाँच मिनट छोड़ दीजिएगा और फिर जब ये नीचे से थोड़ा हो जाए तब इसे आप चला दीजिए। इसे bhindi को बहुत ज़्यादा चलाना नहीं होता है, वरना ये bhindi टूट जाती है और एकदम हलवा हो जाती है, जिससे ये देखने में भी अच्छी नहीं लगती। तो चलिए अब हम इसे थोड़ा चटपटा बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने चने कुटा हुआ मिर्च यूज़ किया है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि इसमें पिसा मिर्च बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। हरा मिर्च ऐड करिए और अगर आपको मिर्च कम लगे तो चख लीजिए आप, और फिर इसके बाद इसमें कुटा हुआ लाल मिर्च ऐड कर लीजिए। तो सच में इस तरह से आप सब्ज़ी बनाएंगी ना तो ये सबको बहुत ही पसंद आएगी। और इसे आप नाश्ते में तो खा ही सकती हैं, साथ ही टिफ़िन में भी दे सकती हैं।
तो ये सब्ज़ी तो बच्चों और बड़ों सभी को बहुत पसंद होती है। तो इस तरह आप एक बार ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा कि आपको सब्ज़ी की ये रेसिपी कैसी लगी। ये सब्ज़ी बहुत ही आसान है, बस इसे बनाना के लिए थोड़ी सी टिप्स आप फॉलो कर लीजिए तो ये बहुत ही अच्छी बनती है। तो ये देखिए यहाँ पर सब्ज़ी अब लगभग हो चुकी है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। देखने में तो ये लग ही रही है, खाने में भी ये बहुत ही मज़ेदार थी। तो चलिए बस अब इसे तेज़ आंच पर अच्छे से भून लेते हैं और हम इसे ज़्यादा चलाएंगे नहीं। तो ये देखिए इसका तेल भी अब अलग हो चुका है और ये चिपचिपी भी बिल्कुल नहीं है। हम इसे इस तरह से उठाकर चम्मच से गिरा रहे हैं तो एकदम अलग अलग bhindi दिख रही है। आपको भी ये दिख रही होगी कि ये कितनी अलग अलग बनी है। तो चलिए बस अब ये bhindi हो चुकी है और ये अच्छे से भुन चुकी है, सारा इसका तेल भी अलग हो चुका है। तो तो बस अब bhindi बनकर तैयार है। तो अब गैस को बंद कर देंगे और इसे बंद करने के बाद एक बात का ध्यान और रखना है। तो आपको ये टिप्स और ट्रिक्स ज़रूर याद रखनी है। टिप्स नंबर वन कि आपको bhindi बनाते वक्त तेल थोड़ा ज़्यादा रखना है। टिप्स नंबर टू ये है कि bhindi को बस पाँच सात मिनट ही पकाएं, बहुत ज़्यादा देर तक इसे धीमी आंच पर ढककर ना छोड़ें, वरना ये बहुत ज़्यादा गल जाएगी और ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। टिप्स नंबर थ्री कि bhindi को चलाने के लिए आप हमेशा पतले चम्मच का ही इस्तेमाल करिए। जिस तरह का ये छन्ना है बस इसी तरह का, मोटे चम्मच बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करिएगा, वरना इससे bhindi टूट जाती है। और अब लास्ट टिप्स ये है कि आप इसे बनाने के बाद जब आप गैस बंद कर दें तो इसका ढक्कन बिल्कुल पूरा मत ढकें, इसे थोड़ा सा खुला रहने दें, क्योंकि इसमें जो अगर आप पूरा बंद कर देंगी तो इसमें भाप बन जाएगी और फिर पानी सारा अंदर ही bhindi में सोख लेगा, तो ये bhindi एकदम गीली हो जाएगी। तो इसे बनाने के बाद हमेशा ढक्कन इसका थोड़ा खुला ही छोड़ दें ताकि ये ठंडी हो सके और इसमें पानी भाप ना बने। तो चलिए अब यहाँ bhindi बनकर तैयार है, अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए bhindi कितनी खिली खिली और अलग अलग बनी है और इसका कलर भी कितना अच्छा आया है, ना ये जली है और ना ही ये कच्ची बनी है। तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगे कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और मेरी वीडियो अगर पसंद आई हो तो Like share ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। ओके, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।